हेलो, नमस्ते और जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो अभी nda का जो रिजल्ट आया है उसके बाद एक्सपेक्टेड है क्या कि एसएसबी आपकी स्टार्ट हो चुकी है या एसएसबी होने वाली है। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें कि हम आज करने वाले क्या रैपिड फायर क्वेश्चंस, क्योंकि जब भी हम एसएसबी देने आते हैं उसमें क्या होता है, पर्सनल interview होता है, और पर्सनल interview सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है क्या है, रैपिड फायर क्वेश्चंस। इनको हम प्यार से बोलते हैं या रैपिड फायर क्वेश्चन, CIQs ही बोलते हैं। यानी कि बैक टू बैक आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे आते हैं, 10-12 ऐसे क्वेश्चन पूछे आते हैं, किस किस बेस पे होते हैं और किस बिहाफ पे पूछे आते हैं। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा उसमें और वो क्वेश्चन बताऊंगा कि जो वन बाय वन क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अच्छा, मैं आपको एक और इंसिडेंट बता देना चाहता हूं इसके पहले, ताकि आप सभी समझ जाओ कि कितना इंपॉर्टेंट है ये रैपिड फायर क्वेश्चंस। कि वाराणसी बोर्ड के एक, वाराणसी बोर्ड में एक लड़के का interview था, तो उसको मैंने ये दिया था, मतलब मैंने तो दिया ही था, मैं आपको बता रहा हूं कि मैंने उसको दिया था लिख करके, हाँ कि ये जाओ कर लेना, ठीक है, एसएसबी में ही थे हम लोग। वो लड़का गया और उससे डिट्टो वन बाय वन करके सेम वर्ड भी चेंज नहीं होते, वही क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अभी आपको नेक्स्ट स्लाइड पे वो मिल जाएगी। तो मतलब वो लड़का ऐसे लग रहा था कि उसने कहा कि तुमने पहले ही पेपर लीक किया है, तुमने वो 40 लाख वाले हो क्या तुम? तो ऐसा कुछ नहीं है, आपके साथ भी ऐसा हो सकता है कि ये क्वेश्चन जो है, अब देखो कभी-कभी ऐसा होता है कि क्वेश्चन में एक दो क्वेश्चन मिस होंगे, एक दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा हो जाएंगे, तो वो आपको थोड़ा ध्यान रखना है। मैं आपको रैपिड फायर क्वेश्चन बताना चाहूँ कि आपको डिट्टो वही क्वेश्चन मिल जाएंगे। मतलब ये हो सकता है कि लैंग्वेज थोड़ी सी चेंज हो सकती है, लेकिन आपका जो मतलब होगा वो बिल्कुल सेम होगा। और रैपिड फायर क्वेश्चंस को डील करते समय सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि क्वेश्चन का सीक्वेंस क्या है और क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे गए हैं, प्रॉपर पॉज लेकर के, क्वेश्चंस को ध्यान रख करके, नंबर ऑफ क्वेश्चंस को गिन करके आप उनको हैंडल कर सकते हो। जैसे मान लो कि अगर आपसे 10 से 15 क्वेश्चन पूछे गए तो आप 15 क्वेश्चन गिनते जाओ अपने एक, एक माइंडसेट से, या अपनी उंगली पे ही आप गिन सकते हो, ऐसे आप बैठे हो आप लैब पे गिन सकते हो 1 2 3 4 5 इतने क्वेश्चन। अब ऐसे होता क्या है कि आप जब क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन आप याद कर लेते हो ना, तो उससे आपको ये याद रहता है कि हाँ इतने क्वेश्चन का मुझे आंसर देना है। तो आप अगर क्वेश्चन भूल भी रहे होते हो तो आपको वो क्वेश्चन याद आ जाता है ऑटोमेटिकली। ये क्या है, ये एक कह सकते हैं साइकोलॉजी है, आप कहाँ कितने हद तक ये चीजें कर पाते हो डील, तो वो चीज देखते हैं, ठीक है। तो भाई पहला आपका जो रैपिड फायर का पार्ट आता है वो एजुकेशनल बैकग्राउंड पे आता है। जब भी आप एसएसबी देने जाओगे तो आपसे जब आप बैठोगे पर्सनल interview करने के लिए तो आपको नॉर्मली पूछा जाएगा, आपसे नाम वगैरह पूछा जाएगा, फिर वो स्टार्ट करेंगे, gentleman I would like to you, I have your PIQ form, क्योंकि आप जब पीआईक्यू फॉर्म भरते हो तो उनके पास वो पीआईक्यू फॉर्म डिटेल जो आपके होते हैं वो होते हैं उनके पास। बोलते हैं but I would like to listen from your side, ठीक है, कि अब आपसे वो पूछना चाहेंगे कि आपसे क्या क्या आपके जो आपने जो लिखा है क्या वो सही लिखा है। और एक इंपॉर्टेंट चीज, पीआईक्यू फॉर्म भरते समय आपको बहुत बारीकी से उसको लिखना होता है पीआईक्यू फॉर्म को, क्योंकि अगर आपने पीआईक्यू फॉर्म में कुछ और लिखा है और यहाँ पे जो आपके क्वेश्चंस हैं आपने कुछ और आंसर दिया है तो ऐसे में क्या होगी, मिसमैच हो जाएगी। तो जो जो बच्चे भी इस वीडियो को देख रहे हैं आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और आप इस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो और अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हो। ये क्या है, रैपिड फायर हैक्स हैं। तो भाई स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से।
आपसे नॉर्मली पूछे ऐसे कि starting from tenth onwards tell me about your about marks grades, कि आपके आपने हाई स्कूल में uh, क्या ग्रेड थे, इलेवंथ में क्या ग्रेड थे, ट्वेल्थ में क्या ग्रेड थे, आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखा है, आप nda के अलावा अगर cds के थ्रू या afcat के थ्रू जा रहे हो, टीजीसी एंट्री के थ्रू जा रहे हो, एसएससी टेक एंट्री के थ्रू जा रहे हो या किसी और टीईएस एंट्री के थ्रू जा रहे हो, तो वो डिपेंड करता है कि मान लो आपने nda के थ्रू गए या टीईएस के थ्रू गए, तो ऐसे केस में आपको ट्वेल्थ तक का बताना होगा कि टेंथ में क्या थे, इलेवंथ में क्या था, ट्वेल्थ में क्या ग्रेड था, ठीक है। आप जो भी आपके मार्क्स थे, आपको मार्क्स, और यहाँ पे एक चीज और मैं ऐड करूंगा कि इसके साथ साथ आपसे पूछा था कहाँ से आपने किया था, ठीक है, कहाँ से, यानी कि आपका मतलब कॉलेज या जो कॉलेज है या फिर जो भी आपका स्कूल है, वो कॉलेज या स्कूल क्या रहा है उसको आप बताते जाओ, वो आपको एडिशनली, मतलब आप वो आपसे पूछा जाए या ना पूछा जाए, आपको ये बताते रहना है कि आपके ग्रेड्स क्या थे, आपने कहाँ से किया। जैसे मान लो कह दिया कि तुमने sir I have passed my tenth examination from this college with this these marks, आप आप you board बता सकते हो कि आप सीबीएसई से पास किए हो या यूपी बोर्ड से पास। बस प्रयास करना कि कंसाइज रहे और बहुत क्लियर रहे, मतलब आपको बहुत आराम से बताना है, ऐसा नहीं कि आपको ट्रेन छूट रही है, आपको बिल्कुल ना प्यार से बिल्कुल आराम से बताना है ताकि आप बता सको प्यार से आसानी से, कोई जो छोटी छोटी बारीकियां हैं उसको भूलो नहीं और सामने आपके बैठा interview आपको समझ सके, सुन सके, ठीक है, समझ सके। फिर आपका सेकंड क्वेश्चन आता है कि फेवरेट सब्जेक्ट एंड वाई, क्योंकि अब आपने आपके बारे में पूछ लिया गया कि आपका सब्जेक्ट क्या था। अब देखो इसको सिंक्रोनाइज मैं, मैं करा देता हूं कि आप भी इसको थोड़ा सा याद कर लेना। आपसे पूछा गया कि टेंथ के ग्रेड क्या थे, फिर आपसे पूछा गया कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या था। अब फेवरेट सब्जेक्ट के पीछे लॉजिक क्या है कि आपने आपका जो फेवरेट सब्जेक्ट रहा होगा उसमें आपने मेहनत करी होगी और उसमें आपके मार्क्स क्या होंगे, अच्छे होंगे, है ना। ठीक, तो ये चीज, ये आई समझ, बात समझ में। और अब आपने कहा कि मान लो आपका मैथ्स या आपने कुछ भी कहा, भाई सबके अलग अलग आप फेवरेट सब्जेक्ट्स होते हैं, तो आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या था। अब मान लो कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या मैथमेटिक्स था, तो मैथ्स में अगर आपके फेवरेट था तो आपका उसमें मार्क्स जो है अच्छा आना चाहिए, है ना, आपने पढ़ाई करी उसके लिए, आपके मार्क्स अच्छे आने चाहिए, या आप, आपसे अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो भी आप उसका आंसर सही से देते हो। तो यहां से ये वाई जो है that is very important throughout your SSBs। आप कुछ भी कहते हो, आप एक कोई छोटा सा भी छोटी सी बात कहते हो तो आपको उसका वाई पता होना चाहिए और बहुत ही मतलब ऑनेस्टली आपको आंसर देना होता है हर चीज का, और देना भी चाहिए। क्योंकि मान लो आपका फिजिक्स फेवरेट था तो फिजिक्स में आपने अच्छे से पढ़ाई करी होगी, आपके मार्क्स अच्छे होंगे, क्योंकि उनके पास क्या होती है, आपकी फोटोकॉपीज होती है, आप उसमें भरे होते हो कि हाँ इतने मार्क्स मेरे हैं, तो ये चीज उनके पास होती है, तो आप इसको जरूर ध्यान रखना। अब थर्ड क्वेश्चन आता है फेवरेट टीचर। एजुकेशन रिलेटेड जब बात होती है तो आपका टीचर की बात जरूर आती है कि आपका टीचर जो आपके फेवरेट टीचर थे वो कौन थे। तो आप ये कह सकते हो इस आंसर को कि sir I like all my teachers but one of them was my favourite because why, क्योंकि ये वाई बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे अगर वाई नहीं पूछा गया है तब भी आप उसको एक्सप्लेन करोगे कि भाई वो जो टीचर थे उनका उनकी बातें आपको अच्छी लगती थी, उनको वो अप्रोचेबल थे, वो मतलब चीज़ों को बहुत कंसाइज वे में बहुत अच्छे समझा देते थे। आ, अगर बार बार अगर आपको समझ में नहीं आता है, बार बार आप पूछते हो तो वो गुस्सा नहीं होते थे, बहुत हंसमुख थे, ठीक है। और उन वो ऐसे आदमी थे कि मतलब उनसे पूरा स्कूल खुश रहता था, या फिर और उनकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज थी, जैसे मान लो वो क्रिकेट वगैरह भी खेलते थे साथ में लोगों के। तो ऐसे में क्या होगा ना, आपको बहुत ही फैमिलियर फील आता था। तो आप जो भी आपकी क्वालिटी है, जो भी आपने मतलब आपकी कोई ना कोई, देखो जब भी आप पढ़ते हो तो आपका कोई ना कोई फेवरेट टीचर होता है, चाहे वो बैक बेंचर हो चाहे वो टॉपर हो, सबका कोई ना कोई फेवरेट टीचर होता ही होता है। कोई टीचर आके मजे करता है, आकर के चिल्ल मारता है, कोई बहुत सीरियसली पढ़ाता है। तो ऐसे में हर आदमी, हर बंदे का अलग अलग फेवरेट टीचर होते हैं, तो आप उसको जरूर बताओ। और बिना ऑब्जर्वेशन के कुछ भी ऐसा नहीं आके आप बोल के आगे हाँ ये है इस वैसे लाइक करते थे, पता नहीं क्या लाइक क्यों लाइक करते थे, तो ये चीज होनी चाहिए। फिर आता था कि teacher you don't like and why, आपको इसका आंसर बोल देना नन, कि भाई कोई भी टीचर क्या होता है, खराब नहीं होता है। अगर होता भी है तो आप उसको बिल्कुल डिनाई कर दोगे, एक तरह से खारिज कर दोगे कि हाँ सर ये कोई भी टीचर, सारे टीचर अच्छे थे, सारे टीचर अप्रोचेबल थे, पढ़ाई करते थे, मजा आता था। तो आपसे पूछेगा ना कि अच्छा फेवरेट टीचर तो तुम्हारा ये था, तो बताओ कि ये टीचर तुमको लाइक क्यों नहीं करते थे। या फिर आपसे ये भी पूछ सकता है टीचर के बारे में कि बाद में आपसे मान लो बाद में वो पूछ सकता है क्वेश्चन कि फाइव क्वालिटीज, यहां से five qualities, five qualities that you like most, that you like most in him. भाई अगर आप उनको लाइक करते थे तो आपसे ये कह सकता है कि भाई लाइक करते थे तो क्यों लाइक करते थे, उसके पांच मुझे रीजन बताओ। अब देखो हमेशा जब भी आप जब भी आप कोई भी आंसर देते हो तो आप उसको क्या करो, पॉइंट वाइज कर लो, ठीक है। पॉइंट वाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट था कि भाई एक दो तीन चार पांच, जब भी आप कोई चीज जानो, देखो अपने दोस्त के बारे में, अपने बारे में, अपनी स्ट्रेंथ, अपनी वीकनेस, अपने भाई का स्ट्रेंथ वीकनेस, अपने फादर की स्ट्रेंथ वीकनेस, अपनी मदर की स्ट्रेंथ वीकनेस। देखो जब आपको ये चीज पता होती है इसका मतलब आप ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छा है, आप चीजों को ऑब्जर्व क्यों करते हैं, क्योंकि देखो जब भी आप ना, आप कभी ऐसे कॉपी मिलाओ सभी की, जब आप सब्जेक्टिव लिखते लिख के आते हो तो आपने मान लो सेम आंसर लिखा है, लेकिन सेम आंसर आपने लिखा है तो ऐसा तो है नहीं वर्ड टू वर्ड आप लिखते चले आते हो। दो लोग, आप दो लोग पचास में पचास पाए हो सब्जेक्टिव पेपर में, फिर भी आप देखोगे कि भाई इसके लैंग्वेज में आपकी लैंग्वेज में क्या थोड़ा डिफरेंस होता है, तो आप वो डिफरेंस कहाँ से आता है, परसेप्शन से आता है। और जो interview होती है, एसएसबी होती है, that is test of perception, क्योंकि उसमें स्टार्टिंग में क्या होता है, स्क्रीन टेस्ट होता है, उसमें बोला जाता है कि that is not that is not a test of knowledge, that is test of perception, कि आपका परसेप्शन कैसा है। नॉलेज आपका डिफरेंस हो सकता है लेकिन परसेप्शन डिफरेंट नहीं हो सकता है। फिर बात करते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की गिवन आफ्टर ट्वेल्थ। आप मतलब मान लो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो afcat के थ्रू जाते हैं, cds थ्रू जाते हैं, तो उनके लिए ये इंपॉर्टेंट चीज आती है कि भाई ट्वेल्थ के बाद आपने कौन कौन से कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन दिए हैं। ये भी क्वेश्चन आपका एडिशनल हो गया आता है किसमें, एजुकेशन में आ जाता है। कभी कभी ये क्वेश्चन क्या होता है, इंक्लूड होता है, कभी कभी इंक्लूड नहीं होता, तो आपको इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान देकर के जाना है।
कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में क्या क्या आपने दिया है, क्या आप आपका उसमें क्या परफॉर्मेंस रहा, आपने उसको क्वालिफाई किया कि नहीं क्वालिफाई किया, आप इसके बारे में छोटा छोटा सा बना सकते हो, ठीक है, कि आप क्वालिफाई हुए क्वालिफाई नहीं हुए, आप सब बता सकते हो। उसके बाद एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, अब देखो कुछ बच्चों में होता है कि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज क्या होती हैं, मतलब एडिशनल आप पढ़ाई के साथ साथ कुछ और चीज़ों में पार्टिसिपेट करते हो। जैसे कुछ बच्चे होते हैं आपके मतलब गांव में तो आप नहीं होते थे, हमारे समय तो हमारे गांव में तो होते नहीं थे। हमने ट्वेल्थ में जाना कि अच्छा ट्वेल्थ के बाद जब हम पहुंचे एसएसबी देने के लिए तो हमें पता लगा कि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज कुछ होती है। अच्छा हमने तो कोई करा ही नहीं एक्स्ट्रा करिकुलर, हम तो वही आके बैट बॉल लेते थे, जाके खेत में खेल आते थे और फिर खेल खेत खेल के आते थे, फिर खा के सो जाते थे, तो वो थी। लेकिन अभी क्या है, स्टैंडर्ड कॉलेजेस में आपके कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज आपके कुछ आ, मतलब आपको जैसे आप ये कह सकते हो कि हाँ मैं चेस खेलता हूँ, मैं डिबेट कंपटीशन में भाग लिया था, या मैं कुछ और बास्केटबॉल खेलता हूँ, वॉलीबॉल खेलता हूँ, तो आप मतलब ये चीज़ कर सकते हो। आप, आपने किसी आर्ट कॉम्पिटिशन में कम्पीट किया था, या फिर आपने कभी और किसी और मतलब कोई भी कंपटीशन में आपने पार्टिसिपेट किया है, तो वो क्या है आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, जैसे सोशल सोशल एक्टिविटीज में भाग लिया था, सफाई भाई हमारे यहाँ कॉलोनी है, कॉलोनी साफ सफाई हो रहा था, वहाँ पे हमने पार्टिसिपेट किया था। तो अगर आपके पास उसका सर्टिफिकेट है तो आप उसको जरूर ऐड करो, आप अपने मार्कशीट में आप उसमें जो आपका जो भी फाइल होती है आप उसमें ऐड कर दो, ठीक है, ताकि जो इंटरव्यूअर है वो आपको एडिशनली देख सके कि हाँ ठीक है ये चीज़ अवेलेबल है इसके पास, पार्टिसिपेटेड है और क्या क्या वहां से आपने सीखा है ये भी आप ऐड कर सकते हो उसमें कि हाँ मैंने सोशल एक्टिविटीज़ करी तो उसमें मैंने ये सीखा कि हाँ साफ सफाई करने सराउंडिंग अच्छी होती है तो दिमाग शांत रहता है, तो ये चीज़ आप ऐड कर सकते हो उसमें। सातवां, अदर कैरियर ऑप्शंस, मतलब डिफेंस में आप जा रहे हो, डिफेंस के अलावा आपका कौन कौन सा अदर कैरियर ऑप्शन है। अब कैरियर ऑप्शंस आपका अदर है तो उसमें एडिशन क्या होगा। आपने मान लो कि फिजिक्स में आप अच्छा कर रहे हो, अब मैं एक सजेशन दूंगा आपको कि अदर कैरियर ऑप्शन से पूछा जाए तो आप ये कह सकते हो सर अभी मैंने ट्वेल्थ पास आउट किया, अभी तो मैं मतलब मेरा फोकस है कि मैं डिफेंस ही क्वालिफाई करूँ। ऐसा नहीं कि आप बता दो अच्छा अच्छा मैं नहीं बना तो आईएएस बन जाऊंगा, ये बन जाऊंगा, वो बन जाऊंगा, है ना। ये आपको नहीं करना कि आपको ये बताना कि भाई अगर आपके अंदर पैशन है, आप डेडिकेटेड हो किसी चीज के लिए, तो आप किसी और के बारे में बहुत नहीं सोच पाओगे, है ना। तो ये डेडिकेशन आपको दिखाना होगा कि हाँ भाई मैं डेडिकेटेड हूँ। फिर बात करते हैं friends circle, friend you don't like. भाई अब लाइक भी पूछता है, don't like भी पूछता है। मान लो आपने बता दिया कि हाँ सुरेश, रमेश, धनेश मेरे दोस्त हैं, तो आपसे पूछ लिया अच्छा तुम्हारा रमेश दोस्त है, बताओ रमेश की पांच क्वालिटी बताओ, क्यों तुम्हारा दोस्त है वो। आप कहोगे सर वो बहुत अच्छा बात करता है ना, बहुत अच्छा फेंकता है, तो ये उसकी क्वालिटीज नहीं, क्वालिटीज आपको देखनी पड़, देखनी पड़ेगी कि भाई वो बहुत जनरस है, बहुत सॉफ्ट हार्टेड है, बहुत मतलब लाइवली है, बहुत ज़्यादा पढ़ने में भी अच्छा है, मैं सपोर्ट करता हूँ, पढ़ाई में सपोर्ट करता है, इसलिए मैं वो बहुत अच्छा फ्रेंड है। वो बहुत अच्छा क्रिकेट वगैरह खेलता है या कोई गेम खेलता है, इसलिए मैं साथ साथ खेलते हैं, हम लोग पार्टिसिपेट करते हैं, मतलब मुझे एक भाई वाली फीलिंग आती है उसके साथ। ये सब चीज़ें आप उसको बता सकते हो, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी बता रहे हो कि हाँ अब उसका परसेप्शन बहुत अच्छा है सर, उसका मतलब मैं मैं जब भी परेशान होता हूँ तो मैं उससे बात करता हूँ, वो मुझे राइट सजेशन देता है। अब आपका जो दोस्त है आपको मतलब वो आपको ऐसे आ, कह दो कि ऑर्डर नहीं देगा, आपको वो सजेशन देगा, एडवाइस देगा वो, ठीक है। तो ये चीज़ें आप उसमें ऐड कर सकते हो। जो भी आपके दो ही तीन दोस्त हैं, दो तीन दोस्तों का आपका क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी और बुरी क्वालिटी, ये आपको जरूर नोटिस करना है, क्योंकि देखो दोस्त अगर है तो दोस्त में बुरी क्वालिटीज भी होती हैं, तो एक दो दोस्त ऐसा भी रखो जिसके अंदर बुरी क्वालिटी हो, ताकि बताने में क्या है, है ना, काम आए। वैसे दोस्त है तो <laughs> बुरी क्वालिटीज तो होंगी होंगी उसके अंदर कोई ना कोई, तो ये आप ऐड कर सकते हो। फिर आता है क्या, डिफिकल्टी इन फाइनेंसिंग एजुकेशन। भाई सबके अंदर भाई जो बच्चे गरीब तबके से बिलोंग करते हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ भाई आप पढ़ाई कर रहे हो तो ट्वेल्थ या फिर ट्वेल्थ पास आउट करके बाद जाते हो, कंपटीशन कंपटीशन तैयारी करते हो या बीटेक वाला कुछ बच्चे करते हैं, बी ए बी एस कुछ भी कर रहे हो, तो एट that time आपको फाइनेंसिंग की प्रॉब्लम आती है। जो बच्चे आ, मतलब बिलो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं उनको जाहिर सी बात समस्याएं आती हैं। तो ऐसे केस में आपको ये ध्यान देना कि भाई आपके फाइनेंसिंग में अगर डिफिकल्टी आए तो आपने कैसे मैनेज किया, सर मैंने होम ट्यूशन स्टार्ट कर दिया था या फिर कुछ और आपने काम स्टार्ट कर दिया था, तो एडिशनली आप साथ साथ करते हो, आप बर्डन नहीं बने अपने फादर मदर पे, ठीक है। तो पेरेंट्स पे आपको बर्डन नहीं बनना है, आपको अगर आप फाइनेंशियली आपको प्रॉब्लम हुई है तो। बाकी आप अगर फाइनेंशियली अगर आप स्ट्रांग है तो आप उसको कह सकते हो sir there was no financial problem, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि अच्छे घर के बच्चे भी फाइनेंशियली झेल लेते हैं, क्योंकि मान लो फादर का कुछ हो गया, प्रॉब्लम हो गई, तो ऐसे में समस्याएं आती है। तो ये क्या हो गया आपका आठ नौ क्वेश्चन दस क्वेश्चन ये इसमें ऐड होके चले आते हैं। अब इन आठ नौ क्वेश्चंस को आपको क्या करना, ध्यान रखना है। इसके बाद बढ़ते हैं अब नेक्स्ट स्लाइड पे, जो कि क्या होता है, फैमिली से रिलेटेड होता है, ठीक है। एजुकेशन से हो गया, फैमिली से हो गया। अब अब ये इंपॉर्टेंट नहीं कि पहले एजुकेशन आएगा, लेकिन एजुकेशन हमेशा पहले आता है। जहां तक मैंने देखा है, मेरा एक्सपीरियंस रहा है, वो हमेशा एजुकेशन क्या है, पहले आया, हमेशा पहले आया, हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। सेकंड में आता है क्या, फैमिली। अब फैमिली में भाई क्या कह सकता है कि आपसे पूछा था कि फैमिली में कौन कौन है, father father mother brother sister कौन कौन से हैं, मतलब आप अपने ग्रैंड फादर ग्रैंड मदर को भी इंक्लूड कर सकते हो। आप कह सकते हो कि हमारी माइक्रो फैमिली है, आप कह सकते हो हमारा कंबाइंड फैमिली है। माइक्रो मतलब होता है छोटी फैमिली जिसमें मा, माता पिता बच्चे होते हैं बस। और कंबाइंड फैमिली में क्या होता है, चाचा, बड़े पापा, दादा दादी सब लोग आ जाते हैं, ऐड होते हैं, तो वो कंबाइंड फैमिली होती है, ठीक है। न्यूक्लियर फैमिली बोलते हैं माइक्रो फैमिली को, न्यूक्लियर फैमिली भी बोलते हैं। सेकंड आता है कि how do you spend time with your family, क्योंकि आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि भाई अगर अपने फैमिली में टाइम स्पेंड करते हो तो वो कैसे स्पेंड करते हो, मतलब पढ़ाई के साथ साथ आप क्या कभी ऐसे डाइनिंग टेबल पे या फिर खाना खाते समय या किसी समय आप अपने पापा के पास बैठते हो, उनसे कुछ मतलब उनकी उनका कुछ सहायता करते हो, कैसे हेल्प करते हो। मान लो आपके फादर किसान है, ठीक है, फार्मर है, तो फार्मर है तो आपको जाहिर सी बात है आपने कभी हेल्प करी होगी, तो बता सकते हो कि हाँ सर मैं फादर को हेल्प करता हूँ, ऐसे उनके काम में जाता हूँ, ये कर देता हूँ। या पापा आपके कोई बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में आप दुकान बैठ जाते हो या उनका बिजनेस हैंडल कर लेते हो, मम्मी को मदद मदद करते हो कि हाँ भाई खाना बनाने में कुछ हो गया, आपने कुछ कर दिया, मदद कर दी। तो ये चीज़ें आपको बतानी होती है। आप मतलब उसको एक तरीके से, मैं आपको तरीका भी बताऊंगा कि आपको कैसे उसको हैंडल करना है, तो ये चीजें आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपका फैमिली में स्पेंड टाइम होता बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, एक चीज यहाँ पे मैं और ऐड कर दूंगा कि फैमिली की बात हो रही है, क्या कभी आप जो फैमिली में जो भी इशूज होते हैं, इशूज पे आपका सजेशन क्या रहता है, क्या आपसे सजेशन वगैरह मांगे जाते हैं, क्या आपको क्या आपसे सजेशन मांगे जाते हैं, इशूज पे सजेशन आपने आपने दिया है कभी, और जो सजेशन दिया है वो आपसे क्या मांगे जाते हैं कि मांगे ही नहीं जाते हैं, है ना, कि आपने ऐसा सजेशन दे दिया कि फिर आपसे मांगा भी नहीं गया, अरे अच्छा चलो ठीक है इसको तो रहने दो उसका, तो वो सजेशन कैसे है। और आपको एक इंसिडेंट, ठीक है, कोई आपसे पूछ सकता है कि भाई कोई आपने अगर सजेशन दिया है तो कौन सा इंसिडेंट था जहां पे आपने सजेशन दिया था और क्या सजेशन दिया था, क्योंकि मुझसे ये क्वेश्चन पूछा गया था कि फैमिली में कोई इशू हुआ था तो फैमिली में इशू पे आपसे क्या आपने पार्टिसिपेट किया था कि कोई प्रॉब्लम थी तो आपके आपसे पूछा गया था कि भाई क्या इस पे क्या किया जाए, ठीक है, और उस इशू पे क्या इंसिडेंट था, इंसिडेंट क्या था वो, क्या वो इंसिडेंट बताने लायक है, बताने लायक नहीं है, वैसे इंसिडेंट बताने लायक होते हैं अक्सर, तो आप बता सकते हो कि भाई आपने क्या किया था, आपने पार्टिसिपेट किया था तो आपने ये बताया था कि हाँ भैया समस्या समस्या थी तो समस्या में आपने उसको ये सजेशन दिया था और वो बाद में क्या हुआ, सक्सेसफुल हुआ प्लान, ठीक है, तो आपको वो सक्सेस वाला प्लान बताना है, फेल वाला पता नहीं बताना है। देखो अब आपने अगर बताया है तो वो फेल भी हो सकता है, वो सक्सेसफुल भी हो सकता है, ये मैटर नहीं करता है, लेकिन आपने बताया that is very important thing, और आप थोड़ा सा लॉजिकली उसको रखोगे तो बहुत अच्छा होगा। फिर बात है कि your personal participation at home, जैसे मैं बताया कि भाई जो सजेशन में बात की गई कि फैमिली में पार्टिसिपेशन थी, मान लो शादी किसी की थी ऑर्गेनाइजेशन में आपने क्या क्या हेल्प कर दी थी, आपने क्या काम कर दिया था, अपने दोस्तों को बुला लिया था, कैसे मैनेज करा दिया था उसको, ये सब चीज़ें आप बता सकते हो, उसमें ऐड कर सकते हो। When do you confide your problems, भाई क्या आपके पास जो प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स को आ, कैसे आप हैंडल करते हो, कैसे फैमिली में प्रॉब्लम्स थी उसको कैसे हैंडल किया गया था, कैसे खत्म किया था, वो चीज़ें। नेबरहुड फ्रेंड्स, क्योंकि अक्सर देखो दोस्त क्या होते हैं, दो तरह के होते हैं। जब आप बचपन में छोटे होते हो ना तो अपने सराउंडिंग्स में अपने गांव के बच्चों से, आप अपने कॉलोनी के बच्चों के साथ खेलते हो, तो ऐसे में आपका नेबरहुड में कोई फ्रेंड होता है। और और एडिशनली क्या होता है, एजुकेशनल फील्ड में भी आपका कोई ना कोई फ्रेंड होता है, क्योंकि आपके तरह तरह के फ्रेंड होते हैं। एक फ्रेंड टॉपर होता है, एक फ्रेंड गधा होता है, एक फ्रेंड क्रिकेट जहाँ खेलने आते हो वहाँ होता है, एक फ्रेंड जहाँ रनिंग करने आते हो वहाँ होता है, एक फ्रेंड जहाँ आप आ, मतलब आ, कुछ आ, और करते हो, डांस करते हो, उसमें आपका एक अलग अलग फ्रेंड होता है। आप मान लो कहीं जुआ खेलते हो, मतलब जुआ खेलना नहीं है, गंदी बात है, वहाँ पे आपका एक दोस्त होता है। मतलब जहाँ जहाँ मतलब जो जो आपके फील्ड्स हैं, जहाँ जहाँ आप काम करते हो, जहाँ जहाँ आप अपने आप को इन्वेस्ट करते हो, वहाँ वहाँ पे जाहिर सी बात है कि आपका कोई ना कोई फ्रेंड होता है, आपको उसके बारे में बताना होता है, याद रखना होता है। पॉकेट मनी, पॉकेट मनी कितनी मिलती है और कैसे उसको यूज करते हो। भाई पॉकेट मनी में आ, अच्छा मेरे एक दोस्त से क्वेश्चन पूछा गया था जो कि ऑल इंडिया रैंक वन था, मैं उसका नाम नहीं लूंगा, आ, मैं उसे पूछूंगा तब बताऊंगा उसका नाम, आ, है ना। तो वो उससे पूछा गया था कि भाई क्या तुमने कभी अपने ऐसे दोस्त से कर्जा लिया है कि आप क्या कर्जे में आ गए हो, है ना भाई, क्या आप क्या आपने कभी किसी से डेप्ट लिया है, क्या आपने कभी दोस्त से डेप्ट लिया है, और आपने डेप्ट लिया है तो क्या करने के लिए लिया है, है ना। तो डेप्ट लिया क्या करने के लिए, क्या अभी कर्जे भी लिए हो कि भाई पॉकेट मनी के अलावा आपने एक्स्ट्रा एक्सपेंस कर दिया तो कैसे उसको हैंडल किया, भाई एक्स्ट्रा एक्सपेंस को कैसे हैंडल करते हो, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। क्योंकि देखो ये ना जो एसएसबी है आपका, मतलब आपसे वही चीजें पूछी जाती है, आपसे ऐसा क्यों नहीं पूछा जाएगा कि अच्छा बताओ जो न्यूक्लियर डील हुआ है उस न्यूक्लियर डील में ये क्यों किया गया है, भाई भारत ने दो ही दो ही न्यूक्लियर क्यों मंगाया गया, ऐसा नहीं पूछा क्वेश्चन आपसे ना। आपसे पूछा बताओ कि पानीपत के युद्ध में जो पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, है ना, वो क्यों हुआ था, मतलब उसमें इब्राहिम लोदी और जो ये थे क्या नाम है आ, बाबर, उन, उनके साथ युद्ध क्यों हुआ था, ऐसा कब हुआ था, ये सब चीजें बहुत आपसे डीप नहीं पूछा जाएगा, आपके आपके बारे में पूछा जाएगा। मतलब अपने आप को कितना जानते हो, how do you know, how you know about yourself, ठीक है। तो ये चीज इंपॉर्टेंट है क्योंकि एसडीटी आपके होते हैं ना, एक एसडीटी होती है सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट, वहां पे आप लिख के आ गए होते हो फैमिली के बारे में। तो याद रखना कि फैमिली के बारे में आप वहां पे लिख के आ गए तो what do your parents thinks about you, मैंने बताया था आपको, ठीक है, एसडीटी के बारे में। तो वहां से आप ये चीजें जान समझ जाओगे कि यहाँ पे एसडीटी आपने सब कुछ लिख रखा है, तो कहीं ना कहीं आपको वो मैच करना पड़ेगा कि भाई जो बोल रहे हो आप सच बोल रहे हो झूठ बोल रहे हो। फिर थर्ड जो आता है अबाउट you. अच्छा, अबाउट you का मतलब ये ना कि अभी तक ये अबाउट you नहीं था, सब आपके आपके साथ ही था, लेकिन अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन के चेंज हो जाते हैं कि यहाँ पे भी क्वेश्चन के मतलब आपसे पूछे आते हैं। क्वेश्चन देख लो, tell me about your hobbies, interest and games. भाई ऐसा हो सकता है कि एजुकेशन में आपसे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के बारे में पूछा गया था, तो वहां के बाद आपसे एक हॉबी के बारे में पूछ लिया जाए कि आपकी हॉबी क्या क्या है, आप, आप इंटरेस्ट क्या क्या है। हॉबी एक चीज होती है अलग होती है, इंटरेस्ट अलग चीज होती है। हॉबी क्या होती है, जो आप कर रहे होते हो, जो आप करते हो रेगुलर, जैसे टाइम मिलता है आप कर लेते हो। इंटरेस्ट क्या है कि जो आप करना करने के लिए आपके पास टाइम नहीं है, आप करना चाहते हो फ्यूचर में। भाई मैं मैं कैवलरी में घुड़सवारी करना चाहता हूँ, मैं एक जॉकी बनना चाहता हूँ, ये आपका इंटरेस्ट है, अभी आप हो नहीं, लेकिन आप क्या करते हो, आप क्रिकेट खेलने जाते हो, आप वॉलीबॉल खेलने जाते हो, वो आपका क्या है, वो आपकी हॉबी है। आप डेली बैडमिंटन खेलते हो, आप चेस खेलते हो, आपकी हॉबी, जैसे आप टाइम मिलता है। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन बन सकता है क्या, what do you do in your spare time, what do you do in your in your spare time. अच्छा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों है, क्योंकि ये क्वेश्चन मुझसे पूछा गया था, है ना। जब मैं फर्स्ट interview देने गया था तो मुझसे क्वेश्चन पूछा गया था, and I was Hindi medium student, मैं समझ ही नहीं पाया ये क्या पूछ रहे हैं। अब स्पेयर टाइम मतलब क्या होता है मुझे पता ही नहीं था, स्पेयर मतलब क्या होता है, तो इसकी वजह से थोड़ी सी वीक, इंग्लिश थोड़ी वीक थी, इसकी वजह से ये क्वेश्चन समझ ही नहीं पाए। मतलब आप समझ सकते हो कि वो, और ये क्वेश्चन मुझसे कॉन्फ्रेंस से पूछा गया था, आप समझ सकते हो ये क्वेश्चन मुझसे कॉन्फ्रेंस से पूछा गया और मैं क्वेश्चन का मतलब ही नहीं समझ पाया। अब वो हिंदी तो बोलते नहीं है, और उन्हें हिंदी में बताया होता क्या करते हो बता देते, चिक्का खेलते हैं, कबड्डी खेलते हैं, ये सब करते हैं फालतू काम। तो ये चीजें आप कह सकते हो। अच्छा, जब भी आपसे ये पूछा है कि स्पेयर टाइम में क्या करते हो, इसका मतलब आपकी हॉबीज के बारे में पूछा जा रहा है कि आप इसको इनडायरेक्टली समझ सकते हो, ठीक है। तो ये आप, आप गलती मत करना, आप मत करना, क्योंकि मुझे बताने वाला कोई नहीं था। अच्छा, सेकंड आते हैं कि how do you use your internet. भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है आज के बारे में, जब आप ट्वेंटी वन फर्स्ट सेंचुरी में आप हो, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आप हो और आप इंटरनेट यूज करो धकाधक, धड़ाधड़ यूज कर रहे हैं, कोई भाई फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ये रील बना रहा है, कोई नाच रहा है उस पर आकर कोई है ना कमर हिला रहा है, ये सब कर रहे हो, तो आप इंटरनेट कैसे यूज करते हो? भाई इंटरनेट बहुत बड़ी चीज है, आप यहाँ पे हर तरह का मटेरियल अवेलेबल है और इसको आप कैसे यूज करते हो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आप कहाँ पे, आप व्हाट्सएप, फेसबुक पे टाइम वेस्ट कर रहे हो या यूट्यूब पे टाइम वेस्ट कर रहे हो या कहीं और ही टाइम वेस्ट कर रहे हो, है ना। तो वो चीजें आती है कि इंटरनेट आप कैसे यूज करते हो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप अब आप बता सकते हो कि सर मैं कोरा यूज करता हूँ, वहाँ पे मैं ब्लॉग्स लिखता हूँ, वहाँ पे मैं पढ़ता हूँ चीज़ों को, या फिर आप बता सकते हो कि सर एक ब्लॉग है, आ, मैं नाम, नाम नहीं लूंगा अभी, बता, आ, बता सकता हूँ आपको, ठीक है। आप अलग अलग जो आपने कभी पढ़ा होगा ब्लॉग्स, ठीक है, ब्लॉग्स पे जब भी आप सर्च करते हो कि भाई मान लो कि आपने पढ़ना है कि India Israel deal, India Israel deal के बारे में पढ़ना आपको, तो आपको मान लो कोई खुल गया, कोई ऐसी वेबसाइट खुली जहां पे आपको इंटरेस्ट लगा कि हाँ यहाँ की जो ब्लॉग्स हैं वो बहुत अच्छे लिखे हैं, तो उन ब्लॉग्स को आप पढ़ना रेगुलर स्टार्ट करते हो कि भाई ये ब्लॉग्स तो बड़े अच्छे हैं, तो आप बता सकते हो सर मैं उस उन ब्लॉग्स को डेली पढ़ता हूँ, वो मैंने आप बुक मार्क कर लिया है, बुक मार्क करके मैं उनको डेली पढ़ता हूँ, मैं वहां से चीज़ों पढ़ता हूँ, ठीक है। आप कह सकते हो कि सर मैं करंट अफेयर्स यहाँ से पढ़ता हूँ। आप बता सकते हो कि सर यहाँ पे वैभव सर मैथ्स पढ़ाते हैं यूट्यूब पे, मैंने वहाँ वहाँ से इंटरनेट पढ़ाते हैं यूट्यूब पे सर, मैं वहाँ पे उनको देखता हूँ, बहुत अच्छा मैथ पढ़ाते हैं सर, और ये आप पूछ रहे हैं क्वेश्चन वो उन्होंने पहले बता रखा है मुझे कि ऐसे ऐसे पूछा गया था, ऐसे ऐसे ये सब पूछा जाएगा, मुझे पहले से पता है सब क्वेश्चन, आप बता सकते हो सब चीज़ों को, ठीक है, नाम मेरा ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है वहाँ पे। थर्ड आता है रूटीन यू फॉलो. भाई आप सुबह जब उठते हो, उठ के उठने के बाद क्या क्या करते हो आप रूटीन। हाँ मुझसे भी एक क्वेश्चन पूछा गया तभी मैंने ऐड करा है भाई, सारे क्वेश्चन है ना, सारे क्वेश्चन झेल रखा है मैंने भाई, जो भी एसएसबी रही है, ट्वेंटी वन एसएसबी रही है, उसके दौरान इक्कीस एसएसबी के दौरान यहाँ पे मैंने ये सब चीज़ें क्वेश्चन झेल रखा है। तो आप यहाँ कह सकते हो रूटीन यू फॉलो. भाई रूटीन क्या फॉलो करते हैं, आप सुबह उठते हो, रनिंग करते हो, या फिर आप देखो यहाँ पे ना जब भी आप बताते हो कि आप रनिंग करने आते हो तो रनिंग आपसे पूछ सकते हैं वो बीच में, वही रनिंग कितना करते हो, रनिंग के पहले क्या करते हो भाई, कितना टाइम जाता है रनिंग में। और ऐसा नहीं होता है कि आप मतलब एकदम जैसे आप बनाते हो स्टडी स्टडी की भाई छः से सात में ये करना है, सात से आठ में ये करना है, आठ नौ में ये करना है, सब एकदम डेली फॉलो हो रहा है, ऐसा नहीं होता। तो आप बताते हो सर कभी कभी ऐसा होता है कि आप मतलब एक पंद्रह बीस मिनट टास्क है, आप उसको आधा घंटा ले सकते हो कि सर इसके बीच में ये करता हूँ, इसके बीच में ये करता हूँ। रनिंग कितने टाइम में करते हो, आप बता सकते हो कि सर कभी कभी फास्ट रनिंग करता हूँ, कभी स्लो रनिंग करता हूँ, स्ट्रेचिंग करता हूँ स्टार्टिंग स्टार्टिंग में। वो टाइम आपका मतलब वो एक कैलकुलेट कर रहे हो कि आपका जो टाइम है वो आप कैसे उसको इन्वेस्ट कर रहे हो, कैसे आप डिसिप्लिन्ड हो या नहीं हो। और आपकी बॉडी का देख के लग रही है कि आप ऐसे थुल थुल मोटे से जा रहे हो, आप कह रहे हो सर मैं पांच किलोमीटर डेली दौड़ता हूँ, बीस मिनट में मार देता हूँ पांच किलोमीटर, ऐसे हवा हवाई उठ जाता है, वो देगा झूठ बोल रहा है। तो आपकी फिटनेस जो है वो दिखाती है कि आप रनिंग करते हो नहीं करते हो, लगता है कि बॉडी हाँ एथलेटिक बॉडी है या फिर ये लड़के के अंदर इतना स्ट्रेंथ है। जी टू में जाओगे ना आईओ करने इंडिविजुअल ऑब्स्टिकल, वहां पे आपको क्वेश्चन बता देगा कि भैया ये झूठ बोला था। ये पांच किलोमीटर दौड़ने वाला लड़का अगर दस टास्क नहीं कर पा रहा तीन मिनट में, इंडियन आर्मी का एयरफोर्स का मालूम नहीं कर पाए, आर्मी का नहीं कर पाए तो वो बेकार है भाई। एयरफोर्स में हो सकता है कि आप रोप क्लाइंबिंग ना कर पाओ, वैसे आप अगर डेली पांच मिनट दौड़ते हो तो आप अगर पुशअप वगैरह मारते हो तो आप रोप क्लाइंबिंग कर सकते हो आसानी से। अगर नहीं कराते हो तो झूठ बोलते हो तो बता सकते हो कि सर नहीं कर पाता, कभी कभी रोप क्लाइंबिंग नहीं कर पाता मैं, बता सकते हो आप, ठीक है, इजीली। अच्छा, tell me something courageous you have done, कि मान लो करेजियस मतलब क्या कि कभी आप ऐसे नाव में जा रहे थे तो नाव से डगमगाने लगी, नाव में पानी भरने लगा और आप हीरो बन के आए, उतर गए नाव में और नाव ऐसे तैरते हुए ढकेलते चले गए। इतना करेजियस कोई नहीं होता, तो आपको बताना ही होता है छोटी छोटी चीजें, जैसे कि मान लो कभी प्रोटेस्ट हो रहा था आपके कॉलेज में, कोई गलत काम हो रहा था, किसी बच्चे ने किसी को कुछ कह दिया था या फिर कहीं झगड़ा वगड़ा हो गया था, तो आप वहां पे स्टैंड लेते हो, दैट इज करेज। अब करेज जो है वो दो तरह का होता है, mental courage and physical courage. तो आप, मैं रिकमेंड करूंगा आपको सैम मानेकशॉ, सैम मानेकशॉ की एक वीडियो है, सैम मानेकशॉ की एक वीडियो है किस पे, आ, मेंटल करेज, उसको आप जरूर देखना। आप सर्च करोगे ना तो आपको ये मिल जाएगा। और ये वीडियो जरूर देखना, लगभग 40 मिनट्स की वीडियो है, आपको बिल्कुल निराश नहीं होगी। 40 मिनट की वीडियो है, आप बिल्कुल भी निराश नहीं होगे, इस वीडियो को जरूर देख करके जाना। और ये लीडरशिप आपके अंदर वहां से आती है, आप चीजों को सीखते हो। और जब भी आप अगर फॉलो करते हैं, पैशन आपका है, तो आप इन सब चीजों को जरूर देखो कि भाई इनके लेक्चर्स वगैरह आप जरूर देखा करो। भाई मेरे लेक्चर्स एक बार स्किप कर सकते हो, लेकिन इन सबके लेक्चर्स को स्किप मत किया करो, ठीक है। Tell me something crazy mischievous you have done. आपने कभी चोरी करी है क्या? आपने कभी ऐसे बिस्तर गीला किया है क्या? आपने किसी को अभी धक्का दे दिया है कुछ, मतलब आपने कुछ गंदा काम किया है, फालतू काम किया है ना, किसी को मार के भाग गए थे क्लास में कभी, किसी को ऐसे पीछे बैठ के, कोई लड़का आगे बैठा है पीछे बैठा है, गर्दन दिख रही है उसकी, और <laughs> है ना, तो ये सब चीजें क्या है, क्रेजी चीजें हैं। आपने कभी करा है कि नहीं करा है? हैं, कुछ लोग देख रहे होंगे तो जान रहे होंगे कि हाँ ये इसने करा है, इसने, मैंने करा था भाई, <laughs> ये सब चीजें है ना। तो भाई what do you think, why do you think you can become an officer? अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है, ये बहुत ही भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि भाई तुम ऑफिसर क्यों बनना चाहते हो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप बता सकते हो कि भाई कोई लोग कहते हैं सर मेरा पैशन है वो वर्दी जो है ना व्हाइट कलर वाली, मुझे बहुत मजा आता है पहनने में, ये सब नहीं है चीजें, ठीक है। देखो कभी भी आप ये मत समझ के जाना कि आप जब फोर्सेस में जाते हो तो आपको वहां बहुत आराम मिलेगा या कुछ भी आपको मतलब सोचा, तो ऐसा कुछ भी फैसिनेशन अपने अंदर मत लेके जाओ। बस आप ये सोच के जाओ कि आप देश की सेवा करने जा रहे हो, ठीक है। टू बी लीड पार्ट, अपने अंदर लीडरशिप क्वालिटी, आप ऐसा नहीं कि लीडरशिप क्वालिटी आपको विकसित करनी है, आपके अंदर है नहीं, आपको करनी है, आपको अपनी चीज़ों को इंप्रूव करना है, आपको ओवरऑल अपने आप को इंप्रूव करना है। <coughs> तो ये सब चीज़ें आप जरूर सोच के जाना। ये मत कुछ भी फालतू मत बोलते आना कि हाँ ये क्या होता है। मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि हाँ इन क्वेश्चन का आंसर वो क्या देना होता है, कैसे दे सकते हो आप उसका आंसर, ठीक है। फिर बात आती है why should we recommend you. अब ये भी इंपॉर्टेंट चीज है भाई, रिकमेंड क्यों करते हैं? तो अपनी वही मतलब, इसका मतलब ये है कि अपनी स्ट्रेंथ आपसे पूछे जा रही है आपकी, कि भाई आपकी स्ट्रेंथ क्या है, व्हाट इज योर स्ट्रेंथ. भाई आप 5 से 10 पॉइंट, आप मतलब आपके, आप अगर आपके अंदर स्ट्रेंथ है, <coughs> आपसे अगर 5 पूछा तो आप 7 बताओ, <coughs> उसको एक लिख लो कि आपके अंदर स्ट्रेंथ क्या क्या है, उसको ऑब्जर्व करके। और जब भी आप स्ट्रेंथ को लिखते हो तो आप वहां जरूर ऐड करो कि क्यों, वाई, आपकी स्ट्रेंथ कैसी है। आपने इंसिडेंट बताना कि भाई कब मैंने ये अपना यूज किया था। आपके मान लो आपका परसेप्शन बहुत अच्छा है तो आपने बताना कि भाई परसेप्शन आपका अच्छा है तो आपने कहाँ पे इसका यूज किया था। आपकी स्ट्रेंथ अच्छी है तो आपने स्ट्रेंथ कब यूज किया था। आपके अंदर क्या है, मान लो एडेप्टेबिलिटी है, सोशल, सोशल एडेप्टेबिलिटी है, तो आपने उसको कहाँ यूज किया था, आप ये बताओ। आपके अंदर मान लो कि आप ओरेटरी पावर आपके अंदर अच्छी है, आप किसी को इन्फ्लुएंस कर लेते हो, आपने ये कहाँ किया, डिबेट कंपटीशन में किया है, कहाँ किया, आपने किसी को इन्फ्लुएंस किया है कि नहीं किया है, कभी किसी से काम, किसी को परसुएट किया नहीं किया है कि भाई आप किसी से अपनी बात मनवा लेते हो, तो भाई आपने इंसिडेंट बताना कि सर ये पूछेगा, बताओ 2 इंसिडेंट बताओ जहां पे आपने किसी को परसुएट कर लिया हो, आपने किसी को एग्री करा लिया हो अपनी बातों में। तो वो चीजें आपको जरूर, इंसिडेंट आपको जरूर याद रखने हैं कि भाई ये चीजें मैं बताऊंगा तो मुझे ये चीजें बतानी पड़ेगी। आप उसको आराम से बताओ, है ना, लेकिन बताओ।
ताकि लॉजिकल चीजें आनी चाहिए। How can air force navy army benefit from you. आप मान लो जिस भी जा रहे हो, जिस भी ब्रांच के लिए जा रहे हो, आर्मी के लिए जा रहे हो, एयरफोर्स के लिए जा रहे हो, नेवी के लिए जा रहे हो, तो वो आपसे कैसे बेनिफिट पाएंगे आप उसको देख सकते हो कि भाई आपके अंदर मान लो कि आपके अंदर एडेप्टेबिलिटी है, आप वहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। आपके अंदर मान लो कि आपके अंदर क्विक आप डिसीजन ले सकते हो। एयरफोर्स मान लो आप पायलट हो तो आपको वहाँ पे बहुत मतलब विद इन माइक्रो सेकंड्स आपको डिसीजन लेने होते हैं, तो वो डिसीजन आप ले सकते हो। ये चीज़ इंपॉर्टेंट। Tell me your strength weakness, भाई यहाँ पे आ गया ना वही सेम चीज, सेम क्वेश्चन है। रिकमेंड यू या फिर स्ट्रेंथ आपसे वीकनेस पूछ सकती है। Why do you want to join, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि भाई जैसे आपने कहा ना कि यहाँ पर रिकमेंड यू, या फिर why do you want to join, या फिर why do want to become an officer, तो भाई ये दोनों चीजें क्या क्वेश्चन सेम है। आपसे कभी कभी ऐसे मोल्ड करके क्वेश्चन पूछा सकते हैं, तो आप उसको जरूर देख लेना कि ये क्वेश्चन आपसे कैसे पूछेगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ उसके बाद, इसके बाद आ जाएगा भाई कि आ, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कहता है कि what is your plan B. जब भी मान लो कि अगर आपने अगर आप नहीं बन पाए ऑफिसर, डिफेंस ऑफिसर नहीं बन पाए, तो आपका प्लान बी क्या है। अच्छा, प्लान बी होना एक अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात नहीं, अच्छी बात है, लेकिन उसको कभी भी किसी भी आंसर को, आप दो दो बच्चे हैं सेम आंसर देते हैं, लेकिन क्वेश्चन के आंसर करने का तरीका अलग अलग हो जाता है। आप डायरेक्ट कह दो कि हाँ मैं आईएएस बन जाऊंगा, मैं पीसीएस बन जाऊंगा, मैं लेक्चरर बन जाऊंगा, मैं ये बन जाऊंगा, that is not the right way to say something. कि आप कह सकते हो कि सर जब तक मेरे पास चांसेस हैं, जब तक मेरे पास चांस है तब तक मैं क्या करूँ सर, ट्राई करूंगा, ठीक है। जब तक मेरे पास चांस है तब तक मैं इसको ट्राई करूंगा, उसके बाद अगर नहीं हो पाता है तो ठीक है मैं ट्राई करता जाऊंगा, लेकिन अगर नहीं फिर भी नहीं हो पाता है, क्योंकि मैं एक ऐसे बैकग्राउंड बिलोंग करता हूं जहां मुझे कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा, तो ऐसे में मैं एक गवर्नमेंट जॉब या फिर जो भी आपने सोच रखा है कि मैं ये ट्राई करूंगा, तो मैं ट्राई करूंगा, लेकिन फिर भी मैं प्रयास करूंगा कि मेरा जो है इसी आर्म फोर्स से सिलेक्शन हो, मेरा किसी भी डिवीजन में हो जाए, लेकिन हो जाए सर इसमें, है ना। कि मान लो बोल दिया कि आप मान लो एयरफोर्स से तुम जा रहे हो, मेडिकल फिट हो गए तो तो बता सकते हो सर अभी तो मुझे लगता है कि मैं मेडिकली फिट हूँ, लेकिन अगर मान लो कुछ ऐसी हिडन चीजें हैं जो मैं मुझे नहीं पता है, तो मैं आर्मी विंग के लिए अप्लाई कर सकता हूँ, मैं नेवी विंग के लिए अप्लाई कर सकता हूँ, आप ये कह सकते हो उसके लिए। फिर आता है what if you don't get recommended, वही सेम चीजें हैं कि भाई अगर नहीं प्लान बी क्या है, मतलब आपने अगर नहीं रिकमेंड हुए तो आप क्या करोगे, अगर नहीं रिकमेंड हो तो फिर से ट्राई करेंगे, फिर से ट्राई करेंगे। आप देखो यहाँ पे दो चीजें होती है, कभी कभी ऐसा होता है क्वेश्चन कि आपसे अगर आप रिकमेंड नहीं हुए तो इस बार रिकमेंड नहीं हुए कि कभी नहीं रिकमेंड हुए, आप पूछ लो कि सर इस बार की कभी भी नहीं, तो वो बता सकते हैं कि हाँ सर इस बार, तो फिर से ट्राई करेंगे, अगर कभी नहीं हुए तो कुछ और करेंगे, प्लान बी जो अभी आपका प्लान बी है। फिर good qualities of your father mother and brothers. अच्छा एक चीज बता दूं यहाँ पे, अगर आप प्लान बी आपके पास कोई है तो आप उसके लिए कुछ कर रहे हो नहीं कर रहे हो आप, क्योंकि आपका फोकस तो अभी इस पे है। हाँ सर ये मैं बैकग्राउंड में मेरे पास ये सब्जेक्ट्स हैं, मैं इसमें भी अच्छा कर रहा हूँ तो मैं ये ट्राई कर सकता हूँ। अच्छा, good qualities of father mother and brother, आपसे इनके ऑक्यूपेशन भी पूछा सकते हैं, भाई ऑक्यूपेशन क्या क्या मैंने बताया था फैमिली में। फादर मदर ब्रदर क्या क्वालिटीज है आपके सिस्टर है तो सिस्टर से पूछा जा सकता है सिस्टर, ठीक है, ये मैं मैं भूल गया क्योंकि मेरी भी सिस्टर है, गुस्सा जाएंगी वो, ऐसा पूछा गया है, ठीक है। तो गुड क्वालिटीज आप सिस्टर में क्या है क्वालिटीज, क्योंकि बहनें बहुत अच्छी होती है, सपोर्टिव होती है, हमेशा हमेशा सपोर्ट करती हैं वो, तो आ, जरूर रखना इसको कि अब मुझसे बात पूछा गया कि tell me five things that you don't like in your father, tell me five things that you don't like in your father. तो भाई देखो, अब यहाँ पे आता है कि आपका ऑनेस्ट होना। भाई आपके अंदर, भाई हर आदमी, कोई आदमी परफेक्ट नहीं होता, तो आपके फादर, आपके मदर, आपके ब्रदर, आपके सिस्टर, सबके अंदर कुछ ना कुछ कमियां होती हैं। अब ऐसा नहीं कि पांच कमियां अगर पूछा तो पांच कमियां ही होंगी उनके अंदर, दस कमियां पूछा दस कमियां, कमियां गिनाते चले जा रहे हो तुम, है ना। किसी भी के अंदर आप देखते हो तो आपको लगता है कि भाई कहते हो हाँ बेस्ट फादर है, बेस्ट मदर है, फिर भी कुछ कुछ कमियां होती हैं। तो एक दो कमियां बता सकते हो, कह सकते हो सर हाँ एक दो कमियां ऑब्जर्व की मैंने, यही दो कमियां हैं, बाकी वो क्या है बहुत अच्छे हैं, मेरे लिए तो बहुत अच्छे हैं भाई। हो सकता है कि वो मुझे नहीं पता कुछ क्वालिटी, जैसे जैसे आप अगर हो आप अपने आप को ऑब्जर्व करते हो तो आपके अंदर कुछ वीकनेस हैं, लेकिन हर आदमी आपकी उन वीकनेसेस को नहीं जानता है। टू बी वेरी ऑनेस्ट आपको वो चीज़ बतानी होती है। कुछ ऐसा मत बता दो कि मैं बहुत लेजी हूँ सर, मैं तो काम ही नहीं करना चाहता सर, मैं तो जब सोता हूँ तो सोता ही रह जाता हूँ। <laughs> हाँ, तो ये ऐसी क्वालिटीज हैं जो कि आपको पीआर की तरफ ले जाएंगी, टीआर नहीं, परमानेंट रिएक्शन, टेम्पोररी नहीं, है ना। तो आपको ये नहीं बताना कि आप बहुत लेजी हो, हो भी तो अपने आप को इंप्रूव करो, डिसिप्लिन बनो, है ना, ये इंपॉर्टेंट चीज है। फ्रेंड्स एंड their qualities, आपसे मैंने बताया था कि फ्रेंड्स के बारे में पूछा जाएगा। अब फ्रेंड के बारे में पूछा गया कि हाँ आपने बता दिया कि हाँ ये मेरा दोस्त है, पांच बताओ क्वालिटीज क्या है। ठीक, फिर पूछा जाएगा bad qualities of them and boss of boss, भाई अपने दोस्तों की कमियां बता दो और आपकी बॉस भाई जिसके अंदर काम करता है, या फिर आपके टीचर है, पूछा गया टीचर्स या फिर ये वर्किंग कोई आदमी है, बॉस के अंदर क्या कमियां हैं, जो आपका सीनियर है उसके अंदर क्या कमियां हैं, कि आपको क्या लगता है कि वो मन करता है कि मुक्का मार दें उसको, है ना, तो वो चीज बता सकते हो आप। अब decisions you think which was wrong, कभी कभी ऐसा होता है कि कभी भी हमेशा आपका डिसीजन सही नहीं होता, कभी कभी ऐसा होता है कि आपका डिसीजन रॉन्ग भी होता है, है ना। तो ऐसे केस में आपको ये चीज जरूर देख के आना है कि आपके अंदर क्या कमियां रह गई हैं, क्या क्या इंप्रूवमेंट आप कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही नॉर्मल सी चीज बताऊंगा जिसको आप जरूर ध्यान रखना। जब भी आप एसएसबी देने जाओ, है ना, तो उसके लिए आप प्रॉपर अपने आप को ऑब्जर्व करके जाओ। इन जो मैंने आपको ये क्वेश्चन दे दिया ना, पचास क्वेश्चन के आसपास ये क्वेश्चन हैं, अगर आपने इन क्वेश्चंस के ऊपर काम कर लिया और जो मैंने माइन्यूट जो आपकी बारीकियों के बारे में बताया वो आपने काम अगर कर लिया, तो डैम श्योर है कि पर्सनल interview में आपको कोई काट नहीं सकता है। रैपिड फायर क्वेश्चंस आपको डिट्टो मिल जाएंगे, ठीक है। अब अगर आपको डिट्टो ऐसे मिला है, आपको आपने कुछ लोगों ने एसएसबी दी हुई है और आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिले हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि हाँ सर ऐसे ऐसे मुझे देखने को मिला है, क्योंकि पर्सनल एक्सपीरियंसेस और मेरे दोस्तों के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने ये क्वेश्चन बनाए थे, है ना। तो <clears throat> आपको ये जरूर, आपको जरूर ये फायदे करेगा, फायदा करेगा। आप काम करना इस पर, देखना इसको, जरूर फायदे आएगा आपके। तो मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आप जरूर NDA को फॉलो करो और लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर करो भाई, ठीक है, क्योंकि यही हमारा क्या मोटिवेशन होता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इसी साथ। टाटा बाय बाय जय हिंद।